Hello kids, good morning आज मैं आपको इंग्लिस में चैप्टर नम्मा 4 की एक्सराइस कराओंगी ओके बच्चों, तो आप सभी लोग अपनी इंग्लिस की बुक ओपन करिए ओके? ये है आपकी इंग्लिस की बुक, ओके? तो आप सभी लोग अपनी इंग्लिस की बुक निका लिए और उसमें चैप्टर नम्मा 4 की जो एक्सराइस दे हुई है पेज नम्मा 11 पा उसको ओपन करिए ओके? तो ये है आपका पेज नम्मा 11 ओके बचो, अब आप सभी ने पेज नम्मा 11 ओपन कर लिया? कर लिया? ओके तो चलिए अब हम इस एक्सराइस को समझ लेते हैं कि आपको इसमें करना क्या है अब आप देश दखते हो इन पिक्चर्स को कि ये जो पिक्चर्स बनी हुई है और इनके नीचे ये जो वर्ट्स लिखी हुई है इनको आपको complete करना है लेकिन complete किस तरह से करना है तो हम इस adding को read कर लेते है fill in the blanks with e मतला ये जो वर्ट्स incomplete है ना हमें in words को e letter के साथ complete करना है मतला इसमें e letter को fill करना है तो देखिए अब हम पहले इसको read कर देए क्या लिखा हुआ है? as and और ये है P, अब इन में क्या जाएगा, दोनों में ही E letter आ जाएगा, ओके, अब देखो, इसका mean क्या है, S, L, E, P, sleep, sleep means क्या होता है, सोना, अब ये boy है ना, sleep कर रहा है ना, सो रहा है ना, ओके, अब नेक्स्ट, ये क्या है, N और ये T, अब इसमें क्या आएगा, पताओ, कौ क्या बन गया, N, E, T, net, net, net means क्या होता है, जाएग, अब नेक्स्ट है, T, R, अब इसमें क्या आएगा, बताओ, ये क्या बना है, ट्री बना हुआ है ना, तो देखिए हमने इसमें, दौनों में, E लिख दिया, है ना, तो क्या बन गया, T, R, E, tree, tree means, पेड, अब ये देख B, E, D, bad, bad means क्या होता है बच्चो, ये क्या बना हुआ है, पलंक, अभी क्या है, P, और ये A, जिसमें क्या आएगा, बताओ, E, तो देखिए, ये बन गया, E, अब कौन सा वर्ड होगे ये, P, E, A, P, P means होती है, मटर, ओके, अभी क्या है, V, E, मतलना इसमें हम फिल करेंगे E letter को, तो कौन सा वर्ड बन गया, V, E, S, T, West, ओके, तो ये exercise आपको समझ में आ गई है न, तो इसी तरह से आपको इस exercise को अपनी बुक में ही फिल करना है, ओके बच्चो, तो चले, अब हम next exercise को समझ लें दिकिए, next exercise में आपको क्या करना है, तो ये है आपकी next exercise, इसमें करनी है, क्या करनी है? Matching, लेकिन किसके साथ matching करनी है? जो similar sounds होते है ना, उनके साथ हमें matching करनी है, okay? जैसे कि हमने chapter 4 में read कि याता था ना, जैसे क्या होता है? bent, tent, meat, sheet, है न? sound? similar sound है नहीं है देखो Sound इक से निकल र세 है hem है इसां के साथ इसे कि मैचेंग करेंगे तो दिकी या पे picture बनी हुई है और इफया aneels कi picture ही इसनि इफया конечно सकती है इन पिक्चर्स को देखिए, है न, ओके, आज तो चले अब हम इसकी मैचिंग करना स्टार्ट करते हैं, तो यह क्या बना हुआ है, B-E-A-R, bear, bear बना हुआ है, यह heat, यह lag, यह pet, pack, bear, wet, wheat तो देखे हैं हमने इसको read कर लिया, अब आपको sound भी पता चल गया होगा लेकिन इसको हम समझ कर ही इसको करेंगे, ओके बच्चों, तो देखे हैं लिखाएं B-E-A-R, bear, अब देखे, B-E-A-R, bear, अब इसका similar sound कौन से होगा, तो read करते हैं P-E-G, pack, P-E-A-R, bear, मिल गया, देखो, bear, bear, अब क्यों है, देखे, पीछे की letters देखो E-A-R आ रहा है न, और इसमें भी देखो, E-A-R आ रहा है, इसलिए, अब पीछे की letters, इसमें त्री जो letters है, और इसमें जो त्री जो letters है, सेम सेम है, है न, सेम है न, तो इसलिए, इसकी matching, ये हो जाएगी, bear की pair, इसलिए ये बन गया similar sound, bear का similar sound क्या हो गया, bear, और पेर का similar sound को दूर लेते हैं, pack, match हो रहा है, no, क्यो, heat, pack, अलग है न, अब इसको देखो, ये तो हो चुका, अब से, wet, wet, heat, heat का दूरना है न, wet, match हो रहा है, no, अब इसको देखते हैं, w, h, e, a, t, wheat, तो देखो, heat, wheat, तो ये मिल गई matching, अब हम इसकी matching इसके साथ करेंगे, पर क्यों क अब ये बताओ, क्योंकि इसके जो लेटर है, लास्ट में, e, a, t, और इसमें भी, e, a, t, आ रहा है, इसलिए इसकी matching, इसके साथ होगी, तो heat का similar sound बने का, weight, ओके, अब next है, leg, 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 अग, leg का similar sound क्या होगा, बच्चो, P, E, G, pad, क्योंकि इसमें भी e, g, और इसमें भी e, g, जिसकी matching होगी हमारे इसके साथ, अब last में हमारे क्या बच्चा, P, E, T, pad, तो pet की matching, W, E, T, wet, wet के साथ होगी, क्योंकि इसमें e, t आ रहा है, और इसमें भी e, t आ रहा है, तो ये दोनों होगए similar sound, इसका similar sound ये होगी औ ना तो आपको यह वाली exercise समझ में आ गई है ना ओकै तो देखो अब आप जब इसको करोगे ना तो समझ कर ही करना क्योंकि अगर आप इसको matching ऐसे कर दोगे जल्दी में कि उसकी ना कर देती हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा किसो नहीं पर अपने यहां इसकी मैचिंग करो, ओके बच्चो, तो चलिए वापिस को करिए, बाई बाई